जय श्री कृष्णा दोस्तों, bssharmafamily में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी, जिसका नाम पापमोचनीएकादशी है, उसकी पूजन विधि, व्रत कथा, साथ ही आपको एक छोटा सा उपाय बता रहे हैं जिसके करने से निश्चित ही आपकी जो भी मनोकामना है, चाहे वो संतान की है, पुत्र की है, धन की है, नौकरी की है या फिर विवाह की है, अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, एकादशी का व्रत सभी व्रतों में श्रेष्ठ माना गया है, श्री हरि भगवान का प्रिय व्रत माना गया है। दोस्तों, जो भी व्यक्ति स्वस्थ है उसको अवश्य ही मतलब एकादशी का व्रत करना चाहिए और पापमोचनीएकादशी का व्रत करने से, कथा श्रवण करने से हजारों गोदान का फल प्राप्त होता है। दोस्तों, हमारे जीवन में न जाने अनजाने में ही हमसे न जाने कितने पाप हो जाते हैं और कलयुग में उससे मुक्ति का एकमात्र विकल्प पापमोचनीएकादशी का व्रत माना गया है, इसीलिए इसका व्रत अवश्य करना चाहिए और इसकी कथा का श्रवण अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, एकादशी के दिन ब्रह्म मुहूर्त में जगकर स्नान करके श्री हरि भगवान का पूजन करना चाहिए। उन्हें पीले फूल, पीले फल, पीले चंदन और पीले वस्त्र पहनाने चाहिए। और साथ ही आपको जो छोटा सा उपाय करना है दोस्तों, आपको इस दिन एक पीपल का या फिर बरगद का पत्ता लेना है या फिर आप पान का पत्ता ले लें। उस पर आपको रोली से स्वास्तिक बना देना है। उसके ऊपर आपको एक सुपारी रखनी है, एक रुपये का सिक्का रखें और आप अपने सामर्थ्य के अनुसार पाँच या ग्यारह फल इस दिन अवश्य रखें और अपनी मनोकामना बोलकर श्री हरि भगवान को अर्पित कर दें। उनके आगे धूप दीप जलाकर कथा का श्रवण करें। दोस्तों, कथा का श्रवण करने के बाद उनके आगे आप कुछ देर ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें या फिर आप संतान गोपाल मंत्र का जाप करें और जो प्रसाद आपने चढ़ाया है उसमें से आप चाहे तो मतलब गौ माता को खिला दें, दो केले आप गौ माता को खिला दें, कुछ फल आप मंदिर में मतलब कुछ दक्षिणा रखकर ब्राह्मण को देकर आ सकते हैं और उसमें से कुछ फल आप प्रसाद स्वरूप घर परिवार में और स्वयं भी ग्रहण करें। इस प्रकार विधि विधान से भगवान विष्णु का पूजन करने से निश्चित ही आपकी जो मनोकामना है वो अति शीघ्र पूरी होती है। दोस्तों, अब हम आपको पापमोचनीएकादशी की व्रत कथा सुनाते हैं। बोलो एकादशी महात्म की जय। धर्मराज युधिष्ठिर बोले, हे भगवान, आपने फागुन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का महात्म्य सुनाया। अब कृपा करके चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी के बारे में बतलाइए। उसका क्या नाम है, कौन से देवता की पूजा की जाती है और उसकी विधि क्या है? भगवान कृष्ण कहने लगे कि हे राजन, यही प्रश्न एक समय राजा मानधाता ने लोमश ऋषि से पूछा था और जो कुछ उन्होंने उत्तर दिया वही मैं तुमसे कहता हूँ। लोमश ऋषि कहने लगे, हे राजन, इस एकादशी का नाम पापमोचनीएकादशी है। इसके करने से अनेक पाप नष्ट हो जाते हैं। अब इसकी कथा सुनो। प्राचीन समय में कुबेर का एक चैत्ररथ नाम का एक बाग था। उसमें गंधर्वों की कन्याएं किन्नरों के साथ विहार करती थी। वहां अनेक प्रकार के पुष्प खिले रहते थे। उसी वन में अनेक ऋषि तपस्या करते थे। स्वयं इंद्र भी इस चैत्र और वैशाख मास में देवताओं सहित वहां आकर क्रीड़ा किया करते थे। वहीं अपने आश्रम में मेधावी नाम के एक ऋषि भी तपस्या करते थे। वे शिव के परम भक्त थे। एक दिन मंजू घोषा नाम की अप्सरा ऋषि को मोहित करने का विचार कर भय के मारे उनके समीप तो नहीं गई, परंतु दूर बैठकर वीणा पर मधुर गीत गाने लगी। उसी समय कामदेव भी मेधावी ऋषि को जीतने के लिए तैयार हुए। उन्होंने उस सुंदर अप्सरा के भू को धनुष और कटाक्ष को डोरी और नेत्रों को संकेत और कूचों को कुरी बनाकर मंजू घोषा को सेनापति बनाया। उस समय मेधावी ऋषि भी युवा और हष्ट पुष्ट थे, साथ ही यज्ञोपति तथा दंड धारण किए हुए ब्रह्म तेज से युक्त थे। मंजू घोषा ऐसे सुंदर ऋषि को देखकर उनकी सुंदरता पर मुग्ध हो गई और अपने गीत, चूड़ियों और नुपुरों की झुनकार से नृत्यकला द्वारा हाव भाव दिखाकर मुनि को रिझाने लगी। कुछ समय तक यही क्रम चलता रहा और अंत में कामदेव ने ऋषि को पराजित कर दिया। फलस्वरूप ऋषि मंजूघोषा के साथ रमण करने लगे और काम के इतने वशीभूत हुए कि उन्हें दिन तथा रात्रि का कुछ भी विचार नहीं रहा। इस प्रकार बहुत दिन बीतने पर एक दिन मंजू घोषा बोली, हे मुनि, मुझे बहुत समय हो गया है, अब स्वर्ग जाने की आज्ञा दीजिए। तभी मुनि बोले, आज इसी संध्या को तो आई हो, प्रातःकाल होने तक चली जाना। मुनि के ऐसे वचन सुनकर अप्सरा कुछ समय तक और रुकी और अंत में उसने पुनः मुनि से विदा मांगी तो मुनि कहने लगे कि अभी तो आधी रात भी नहीं हुई है, कुछ समय और ठहरो। यह सुनकर अप्सरा ने कहा कि महाराज, आपकी रात तो बहुत लंबी है, आप जरा स्मरण कीजिए कि मुझे यहाँ पर आए हुए कितने वर्ष बीत गए हैं। उस अप्सरा की यह बात सुनकर मुनि ने समय का विचार किया तो ज्ञान हुआ कि अप्सरा के साथ रमण करते हुए उनको सत्तावन वर्ष सात मास और तीन दिन बीत गए हैं। ज्ञान होते ही वह अप्सरा उनको काल के समान प्रतीत हुई। मुनि अत्यंत क्रोधित हुए और उनकी आंखों से ज्वाला उत्पन्न होने लगी। वे बोले, मेरी कठिन परिश्रम की त, की गई तपस्या को तूने नष्ट कर दिया है। तू महापापिनी दुराचारिणी है, तुझे धिक्कार है। तूने मेरे साथ घात किया है, इसलिए मैं तुझे श्राप देता हूँ कि तू पिशाचिनी हो जा। मुनि के श्राप से मंजूघोषा तत्क्षण पिशाचिनी हो गई और फिर वह भयभीत होकर मुनि से प्रार्थना करने लगी कि महाराज, इस श्राप का किसी प्रकार निवारण कीजिए। अप्सरा के दीन वचन सुनकर मुनि बोले, अरे दुष्ट, यद्यपि तूने मेरा बहुत अनिष्ट किया है, परंतु फिर भी मैं तुझे श्राप से मुक्त होने का उपाय बतलाता हूँ। तू चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी, जिसका नाम पाप मोचनी है, वह सब प्रकार के ना पापों को नाश करने वाली है। उसका व्रत करने से पिशाच योनि से तेरी मुक्ति होगी। ऐसा कहकर मेधावी ऋषि अपने पिता च्यवन ऋषि के पास आश्रम में चले गए। मेधावी को देखकर च्यवन ऋषि कहने लगे, अरे पुत्र, तूने ऐसा क्या अनर्थ किया जिससे तेरा सारा पुण्य क्षीण हो गया है? तब मेधावी बोले, हे पिताजी, मैंने एक अप्सरा के साथ रमण करके घोर पाप किया है। अब आप इस पाप से छूटने का उपाय बतलाइए। तब च्यवन ऋषि बोले, हे पुत्र, चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की पापमोचनी एकादशी का व्रत करने से सब पाप नष्ट हो जाते हैं, इसलिए तुम भी इस व्रत को करो। और पिता की आज्ञा पाकर मेधावी ऋषि ने भी विधि पूर्वक इस व्रत को किया, जिससे उनके सब पाप नष्ट हो गए। उधर मंजू घोषा भी व्रत के प्रभाव से पिशाच योनि से मुक्त होकर दिव्य देह धारण करके स्वर्गलोक को चली गई। लोमश ऋषि बोले, हे राजन, पापमोचनी एकादशी के व्रत को करने से सब पाप नष्ट हो जाते हैं। इस कथा को सुनने तथा पढ़ने से एक हजार गोदान का फल मिलता है और इस व्रत को करने से ब्रह्म हत्या, गर्भपात, सुरापान, गुरु पत्नी के प्रसंग आदि सब पाप नष्ट हो जाते हैं और अंत में स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है। बोलो एकादशी महात्म की जय।